Hi eleventh welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम bank reconciliation statement चैप्टर को एक इजी वे में समझेंगे। लाइक like, आप कहाँ पर आए हो Easy Way Commerce Classes में ना, तो इजी तरीके से हम इसे समझेंगे, क्योंकि ये पूरा का पूरा चैप्टर गाइस बहुत कंफ्यूजिंग हो जाता है स्टूडेंट्स के लिए अगर उनको कंसेप्चुअल नॉलेज नहीं होती। तो इस चैप्टर को करने के लिए हमें कंसेप्चुअल नॉलेज होना ज़रूरी है, क्योंकि ये मतलब प्रैक्टिकल इतना नहीं है कि आपको बहुत बड़े-बड़े लेजर्स बनाने हैं, जनरल एंट्रीज पास करनी है, नहीं। आपको एक छोटे से उसमें आपका ये क्वेश्चन हो जाता है, अगर आपने सही तरीके से सोचा और अगर तरीका गलत सोच लिया तो गलत आंसर आता है। तो सबसे पहले bank reconciliation statement होता क्या है, तो गाइस स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करना और आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। Thank you. चलो स्टार्ट करते हैं। अब गाइस देखो bank reconciliation statement होती क्या है। अभी मैं अगर मेरी कंपनी है, ठीक है, तो मैं अपनी कंपनी का बैंक अकाउंट किसी भी बैंक में तो खुलवाऊंगी ना। लेट सपोज मैंने एच डी एफ सी में खुलवा लिया, ठीक है। अब एच डी एफ सी में बैंक अकाउंट जब खुल जाता है गाइस, तो मैं भी तो सारी ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करती हूँ ना कि मेरे पास कौन से चेक आए, मेरे पास कौन से चेक गए, तो वो कहाँ रिकॉर्ड किया जाता है, कैश बुक। इस चैप्टर को समझने के लिए गाइस आपको कैश बुक चैप्टर आना ज़रूरी है, क्योंकि उसी में हमें पता चलता है कि बैंक में कहाँ पैसा आया कहाँ गया। अब कैश बुक क्या होती है गाइस, जिसमें हम बैंक की ट्रांजैक्शन और कैश की ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करते हैं। तो बैंक की ट्रांजैक्शन बोले तो बैंक के कितने हमारे पास चेक्स आए, कितने गए, बैंक में कितना पैसा हमने डिपॉजिट कराया, कितना गया। तो देखो दो साइड होती है कैश बुक की, डेबिट और क्रेडिट। पैसा आया, चेक्स आए तो डेबिट साइड एंट्री होगी, पैसा गया क्रेडिट साइड एंट्री होगी, ठीक है। ये हम अपने लिए रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन बैंक भी रिकॉर्ड करते हैं ना सारी ट्रांजैक्शंस। तो बैंक जो रिकॉर्ड करते हैं उस बुक को बोलता है पासबुक। आपने जनरली देखा होगा आपके घर में जो भी आपका सेविंग अकाउंट भी इवन होता है उसकी भी आपको पासबुक मिलती है और हम समय समय पर जाके उसे बैंक में प्रिंट करवाते हैं, याद है, है ना। आप लोगों के घर में भी ये चीज़ प्रैक्टिकली हो रही है, लेकिन पासबुक ही होती है, बस हम अपनी मेंटेन नहीं कर रहे होते। लेकिन कंपनी गाइस अपनी भी मेंटेन करती है, वो सिर्फ इनकी बुक पर विश्वास नहीं करती, ठीक है। अब जो पासबुक होती है वो बैंक बनाती है, बैंक भी सेम चीज़ करती है डेबिट और क्रेडिट, लेकिन बैंक उल्टा करती है। बैंक के हिसाब से पैसा प्लस का मतलब होता है क्रेडिटेड और माइनस का मतलब होता है डेबिटेड। ये आप कैसे नोट कर सकते हो, जब भी आप एटीएम से पैसा विड्रॉ करते हो ना, निकालते हो, तो आपके फोन पर मैसेज आता है rupees five thousand is debited, rupees two thousand is debited in your account. तो इट मीन्स डेबिटेड मतलब माइनस, क्रेडिटेड मतलब प्लस। ऐसा क्यों होता है? इसलिए क्योंकि बैंक के लिए हम उसके क्रेडिटर होते हैं, क्योंकि उसके पास पैसा हमने दे रखा है, हम उसके क्रेडिटर होते हैं, इसलिए वो ऐसा सोचता है। तो आप ये भी तरीके से उसे समझ सकते हो, या फिर ऐसे समझ सकते हो कि इसका जस्ट क्या होता है, ये अपोजिट होता है, ठीक है। आज इस वीडियो में गाइस मैं आपको सोचना सिखाऊंगी। देखो सबसे पहले तो अगर आप कैश बुक मेंटेन करते हो और आपका क्वेश्चन कैश बुक से स्टार्ट होता है और आपका पासबुक पर आपको जाना है, इसका मतलब क्या है कि आपके हिसाब से आपकी कैश बुक शो कर रही है कि मेरे पास तो एक लाख रुपए रखे हैं, लेकिन बैंक शो कर रहा है कि आपके पास सिर्फ नब्बे हज़ार रखे हैं। ये हम कब बनाएंगे? जब भी मंथ एंड होता है तो कंपनी चेक करती है कि भाई क्या मेरा बैलेंस बैंक से मैच कर रहा है, क्योंकि काफ़ी सारी चेक, काफ़ी सारे चेक्स बाउंस भी हो जाते हैं, काफ़ी सारे चेक ऐसा भी होता है कि कंपनी डालना भूल जाती है, तो बहुत सारे रीज़न होते हैं। और बिजनेस में आपको पता है कि सिर्फ एक या दो ट्रांजेक्शन नहीं होती, हज़ारों ट्रांजेक्शन होती है, राइट। तो बिजनेस इस स्टेटमेंट को बनाता ही बनाता है। अब गाइस क्या हुआ, जब मैं एज अ अकाउंटेंट, ये समझ लो मैं हूँ, मैं एज अ अकाउंटेंट बैठी, मैंने देखा मेरे हिसाब से एक लाख रुपए मेरे बैंक में होना चाहिए, लेकिन बैंक बोल रहा है कि नब्बे हज़ार है, दस हज़ार कहाँ गए भाई? तो दस हज़ार रुपये को फाइंड आउट करने के लिए हम ये स्टेटमेंट बनाते हैं। अब मैं जो मेंटेन करती हूँ वो कैश बुक मेंटेन करती हूँ, बैंक पासबुक मेंटेन करता है। दस हज़ार रुपये हमारे मैच नहीं हो रहे, तो मुझे पता चलता है दस हज़ार रुपये का एक चेक था जो मैंने जमा करा दिया, बट बैंक ने अभी तक उसको प्लस नहीं करा। भाई क्यों नहीं करा प्लस? बैंक ने बोला हमारी छुट्टी आ गई है दो दिन की, इसलिए हमने उसे प्लस नहीं करा। तो अब मैं क्या करूँगी गाइज, अगर मुझे अपना बैलेंस पासबुक से मैच करना है, मुझे बैलेंस कैश बुक से पासबुक पर जाना है, तो मैं उस दस हज़ार को लेस करूँगी। क्यों? क्योंकि मुझे यहाँ जाना है। तो आपको जहाँ जाना है आपको उसके हिसाब से सोचना है। अगर मुझे कैश बुक से पासबुक पर जाना है, पासबुक ने दस हज़ार रुपये नहीं लिखे, मैं भी माइनस कर दूंगी। और इसके अलावा क्या हो सकता है कि लेट सपोज बैंक ने चार्जेस कट करे, मुझे पता ही नहीं था बैंक ने चार्जेस कट करे। अब मुझे कहाँ जाना है, किससे बैलेंस मैच करना है, पासबुक से, तो मैं भी चार्जेस लेस कर दूंगी। तो आपको ये देखना है कि आपको बैलेंस किसका गिवन है, यानी कि जो भी आप अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हो, राइट, फॉर्मेट आपको पता ही है, बहुत ईजी सा होता है, प्लस माइनस वाला पर्टिकुलर्स। गाइस दो तरीके होते हैं, मतलब दो तरीके से आपकी बुक में समझाया गया है इस फॉर्मेट के थ्रू, लेकिन मैं इजी वाला समझाऊंगी जो पर्टिकुलर प्लस माइनस है। एक होता है ऐड और लेस वाला, वो थोड़ा सा ना अजीब लोचा कर देता है, तो वो नहीं सीखना आपने, आपको सीखने की ज़रूरत है जो सिंपल मेथड हमें बुक में सिखाया गया है। हम क्यों मुश्किल सीखें, है ना, तो हमें ईजी वे सीखना है, प्लस पर्टिकुलर प्लस माइनस। अब हमारा क्वेश्चन स्टार्ट होता है balance as per cash book से, ठीक है। प्लस में गिवन हो सकता है बैलेंस, माइनस में गिवन हो सकता है, व्हाटएवर, ठीक है। मैं प्लस अभी लेके चल रही हूँ कि मेरी कैश बुक में पैसा है।
अब मुझे अगर जाना है, निकालना है बैलेंस एज पर पासबुक, तो मुझे पासबुक के तरीके से ही सोचना होगा। तो मुझे जो कंसंट्रेशन करना है पासबुक को करना है। अगर मुझे कैश बुक से कहाँ जाना है, पासबुक, कैश बुक से पासबुक, तो मुझे पासबुक के तरीके से सोचना है। पासबुक में कोई चेक उन्होंने डबल जमा कर लिया, हम भी करेंगे। पासबुक में उन्होंने इंटरेस्ट दिया, हम भी करेंगे। पासबुक में उन्होंने चार्जेस कट करे, हम भी करेंगे, क्योंकि हमें पासबुक की तरफ जाना है। तो आपको इस चीज़ को ध्यान रखना है। लेकिन अगर आपका क्वेश्चन स्टार्ट होता है पासबुक से स्टार्ट होकर आपको जाना है कैश बुक, ठीक है, पासबुक से स्टार्ट होके जाना है कैश बुक, तो आपको इसके तरीके से सोचना है। कैश बुक, कैश बुक में पैसा आपने लिखा है, आप लिख लो, भले ही बैंक ने उसे प्लस किया या नहीं किया, आपको किसके तरीके से सोचना है, जहां जाना होता है हमें उसके तरीके से। अब हमें अगर पासबुक से यहाँ से कैश बुक की तरफ आना है तो हमें कैश बुक के तरीके से सोचना है। कैश बुक में अगर हम कोई चेक जमा करना भूल गए लेकिन बैंक में डलवा दिया, तो बैंक में तो प्लस हो रखा है, बट कैश बुक में हमने अपना चेक लिखा नहीं, तो हम उस अमाउंट को माइनस करेंगे। तो अपनी यहाँ पे जो सोच है उसे हमें देखना है कि भाई अगर हमें कैश बुक में जाना है तो कैश बुक के तरीके से सोचना है। कैश बुक में अगर कोई डबल एंट्री हो गई हम भी कर देंगे, क्योंकि हमें कहाँ जाना है, कैश बुक से मैच होना है। कैश बुक दो बार सीढ़ी से गिर गया, हम भी दो बार सीढ़ी से गिर जाएंगे। कैश बुक ने क्या किया, कैश बुक ने दो बार मैसेज किया, हम भी दो बार मैसेज, मतलब आपको जो भी करना है वो इसको कंसंट्रेट करके करना है कैश बुक को। और अगर आप कैश बुक से पासबुक पर जाओगे तो पासबुक ने जो भी किया, चाहे वो गलती करी है, सही किया, कुछ भी किया, आपको पासबुक के तरीके से सोचना है। तो आप तभी आपका आंसर सही आएगा। सिर्फ यही एक सोच आपको रखनी है कि भाई आप कहाँ से स्टार्ट होके कहाँ जाना चाहते हो, जहाँ जाना चाहते हो उसके तरीके से सोचो। अब अगर आप एक मीडियम क्लास से हाई क्लास में उठना चाहते हो तो आप हाई क्लास के बारे में ही सोचोगे ना। बस वही सोच रखनी है कि आपको जहाँ जाना है ना उसके बारे में सोचना है। उसने अगर दो बार चेक जमा किया, आप भी दो बार करोगे। वो चेक जमा करना भूल गया, आप भी चेक उसे माइनस कर दोगे। तो वो गाइज आपको सोच लेके आनी है इस चैप्टर को करने के लिए। ये इसका इजी वे है। आई होप आप लोगों को गाइज समझ आया होगा। Thank you.